राधे कृष्ण दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सब लोगों का मेरी किचन में। अचार को देखते ही मम्मी और दादी के हाथ वाला अचार याद आ जाता है। आज मैं आप सब लोगों के लिए मेरी मम्मी के हाथ के अचार की रेसिपी लेके आई हूँ। ये अचार हमारा ख़राब नहीं होता है, हम इसको साल या दो साल भी स्टोर करके रख सकते हैं। जितना देखने में इंटरेस्टिंग लग रहा है उतना ही खाने में भी मज़ेदार होता है। शायद आप लोगों ने ये अचार खाया होगा। चलिए आज हम बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ मैंने छः बड़े आम ले लिए हैं, कच्ची कैरी भी कह सकते हैं इनको। पंद्रह से बीस लाल साबुत मिर्च लिए मैंने। हम इनको डंठल को निकाल के अलग कर लेंगे और हमारे आम को छोटे पीस में हमें कट कर लेना है। इस प्रकार से हमें हमारे आम कट कर लेने हैं और जो बीच वाले सीड्स होते हैं, बीज होते हैं उनके, उनको निकाल के अलग कर देना है। यहाँ मैंने इनको अच्छे से वॉश करके दो से तीन घंटे की धूप लगा लेनी है। अगर आपके पास धूप नहीं निकल रही है तो आप इनको पंखे के नीचे कोई सूती कपड़ा डाल के भी सुखा सकते हैं। तब तक हमारे आम सूखते हैं। यहाँ हम मसाला देख लेते हैं। यहाँ हमने एक से डेढ़ चम्मच जीरा यूज़ करेंगे, एक चम्मच कलौंजी, यहाँ चार बड़े चम्मच सौंफ, दो बड़े चम्मच साबुत धनिया और दो चम्मच अजवाइन और यहाँ पे हम एक से डेढ़ चम्मच के करीब मेथी यूज़ करेंगे। अभी हम कुछ पिसे मसाले भी देख लेते हैं। यहाँ पे मैंने ये हल्दी पाउडर लिया है, नमक है और ये लाल मिर्ची पाउडर है। हमें अभी हमारे मसालों को थोड़ा थोड़ा सा गर्म करना है। हमें हमारे मसालों को भूनना नहीं है, यहाँ पे थोड़ा थोड़ा सा गर्म करना है। जैसे ही वो गर्म हो जाते हैं हमें उसको तुरंत निकाल लेना है। देखो मैं सौंफ को थोड़ा सा गर्म किया है और फिर उसको निकाल दिया है। ये धनिया है, इसको मैं बस थोड़ा सा ही गर्म करूँगी, उसके बाद मैं इसको भी निकाल लूँगी। इस प्रकार से मैंने इसको भूना नहीं है, सिर्फ गर्म करके ही निकाल लिया है। अभी मैं यहाँ पे दो चम्मच अजवाइन और एक से डेढ़ चम्मच मेथी दाना, इनको भी थोड़ा थोड़ा हल्का हल्का सा भून लेती हूँ। हमें इनको भी भूनना नहीं है, हमें सारे मसालों को बस हल्का सा ही गर्म करना है। इसके बाद हमें इनको दरदरा पीसना है। यहाँ हमें कलौंजी नहीं भूननी है, वो हमको वैसे ही डालनी है। ये देखिए ये गर्म हो चुके हैं, मैंने सारे मसालों को एक ही प्लेट में निकाल लिया है। अभी हमारे आम चेक कर लेते हैं। हमारे आम यहाँ पे सूख चुके हैं, पानी बिल्कुल भी नहीं है। अगर आपको आम का अचार सालों साल चलाना है तो यहाँ पानी बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए अचार में। ये हमने मसाला भी हल्का सा दरदरा सा पीस लिया है, एकदम बारीक पेस्ट नहीं करेंगे। यहाँ पे एक से डेढ़ चम्मच कलौंजी है, कलौंजी डाल लेते हैं। इसको भूनना नहीं है और पीसना भी नहीं है, हमें ये साबुत ही डालते हैं। कुछ पिसे मसाले भी डाल देती हूँ। यहाँ पे एक से डेढ़ चम्मच हम हल्दी पाउडर यूज़ करेंगे और यहाँ पे वह एक से डेढ़ चम्मच हम लाल मिर्च पाउडर यूज़ करेंगे। अगर आपको तीखा अचार पसंद है तो आप यहाँ पे दो चम्मच मिर्च भी यूज़ कर सकते हैं। और हमें यहाँ पे दो टेबल स्पून नमक चाहिए। नमक थोड़ा हम यहाँ ज़्यादा लेंगे ताकि हमारा अचार सालों साल चल सके। मैं इनको मिक्स कर दे रही हूँ। आप लोग देख पा रहे होंगे मैंने डायरेक्ट ही सारे मसाले अचार के ऊपर नहीं डाले हैं, एक प्लेट में इनको मिक्स किया है और फिर अचार के ऊपर डालना है। यहाँ पे ये साबुत लाल मिर्च हैं जिनके डंठल निकाल के अलग कर दिए हूँ और अब इनको डाल देती हूँ और ऊपर से मसाला डाल देती हूँ और सारे को अच्छे से मिक्स करना है ताकि हर एक आम के पीस में और साबुत लाल मिर्च में हमारा मसाला मिल जाएगा। हमें इसको स्पून की सहायता से अच्छे से मिक्स कर लेना है। इस प्रकार से देखिए यह हमारा मसाला अच्छे से मिक्स हो चुका है। अभी हमें इसको से चार दिन के लिए इसी मसाले में ढक के रख देना है, पर याद रखना बीच-बीच में इसको हमको ऊपर नीचे करके मिक्स करते रहना है। यहाँ चार दिन हो चुके हैं। अब देखो ये सारा मसाला हमारे आमों के ऊपर अच्छी तरह से लग चुका है। अभी हमको अपने अचार को दूसरे बर्तन में निकालना है और इसके जो नीचे पानी निकलेगा इस प्रकार से उसको अलग कर देना है। यहाँ पानी को अचार में मिक्स नहीं करेंगे, नहीं तो हमारा अचार जल्दी ख़राब हो जाएगा। आप दूसरे बर्तन में निकाल लीजिए और मसाला भी सारा निकालना है, सिर्फ पानी पानी अलग करना है। यहाँ हमें अभी अचार में तेल डालना है। यहाँ मैंने सरसों का तेल लिया है, इसको पहले से अच्छे से गर्म करके ठंडा कर लिया है। अभी मैं हमारे अचार में सरसों का तेल डाल देती हूँ। यहाँ हमें कोई और ऑयल यूज़ नहीं करना है क्योंकि अचार सरसों के तेल में सबसे बेस्ट बनता है, कोई और ऑयल में नहीं बनता है। यहाँ सारे अचार में हमको ऑयल डालना है, तब तक हमारा अचार नीचे नहीं डूब जाता, तभी हमारा अचार सालों साल चलेगा। दोस्तों अगर आपको मेरे अचार की रेसिपी पसंद आई हो तो एक बार ट्राई करके ज़रूर देखना और मेरी वीडियो को लाइक करना, शेयर करना एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं आप लोगों के लिए और इंटरेस्टिंग से मेरी मम्मी के हाथ वाले अचार की रेसिपी लेके आऊँगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे।